नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे अगर आपका बूट ये घूम रहा है इधर उधर, जैसे कि इधर उधर घूम जाता है बार बार, तो इसको किस तरीके से टाइट करें। ये कमेंट पे वीडियो है, कमेंट पे बनाया है और इसका वीडियो मैंने पहले ही एक बना रखा है। तो उसमें क्या बताया, बूट जो है वो आपका टंग रहा हो, मतलब इसको बूट को नीचे करने का ये चीज़ जो है इसको नीचे कर दो, फिर भी हल्का सा टंगा रहे तो उसको किस तरीके से ठीक करें, वो वीडियो में मैंने आपको बताया भी है कि बूट किस तरीके से टाइट करते हैं। लेकिन फिर भी दोबारा से मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आपको जो है बूट को टाइट करना सिंपल तरीका है। तो इसके लिए मैं आपको क्या करता हूं, यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर इसको खोल लेते हैं। तो देखिए ये जो बूट है, ये इसकी ये जो है ये यहाँ से इसको टाइट करते हैं, ये जो पेंच है। अब जो है ये पेंच जो है मैं आपको सबसे पहले खोल के दिखाऊंगा यहाँ से किस तरीके से टाइट कर सकते हैं। तो ये देखिए ये पेंचकस है, ये पेंचकस तो इसमें जो है वो लगेगा नहीं, ये देखिए बड़ा पड़ रहा है ये चीज़ हिस्सा इसका, तो आपको जो है छोटा पेंचकस लेना है। तो देखिए इसको हम यहाँ पर ढीला करते हैं इस तरीके से और ये दिखाते हैं। देखिए ये जो है अब मैंने इसको और थोड़ा सा ढीला करेंगे, इसको ऊपर कर दिया। अब ये देखिए ये इस तरीके से देखिए पूरा घूम गया है, है? तो यहीं से इसको टाइट करते हैं बस, और कुछ नहीं होता। और इसको सेंटर में आपको करना हो तो इस तरीके से कर सकते हैं। इसको ऊपर इस तरीके से उठा लें पेचकस से, अगर उठाना हो, जितना गिराना हो तो आप ऊपर से इसको यहाँ से ठोंक दें, तो ये हो गया। तो यहीं से इसको ढीला या टाइट करते हैं। अब आपको बांधना कैसे है तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ज़्यादा अगर आप ऊपर करके बांध देंगे इसको तो ये क्या है, इसकी दाब कम हो जाएगी, और ज़्यादा नीचे करके आप बांधेंगे तो क्या है, इसमें कपड़ा अंदर नहीं जाएगा। तो हमें नॉर्मल रखना है इसको। तो ये नॉर्मल है इस तरीके से। तो यहाँ पर बस इसको अब हम यहाँ से टाइट कर देते हैं। तो बूट जो है वो यहीं से टाइट होता है और कोई पेंच नहीं होता इसका। तो यहाँ से पेंच आप इसको टाइट करें, आपका पेंचकस जो है वो बिल्कुल फिट होना चाहिए, इसके अंदर आना चाहिए, तभी ये टाइट होगा। अगर चौड़े पेचकस से इस तरीके से पेचकस से टाइट करेंगे तो इसके अंदर जाएगा ही नहीं पूरी तरीके से, तो ये टाइट नहीं होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और अगर आपका पेंच फ्री है, ख़राब है, तो आपको दूसरा पेंच दुकान से ला के लगाना पड़ेगा। तो इस तरीके से इसको टाइट कर सकते हैं। तो कमेंट करी थी तो मैंने ये वीडियो बना दी, और कोई कमेंट हो तो कमेंट में हमको कमेंट कर सकते हैं और कुछ पूछना हो तो। दोस्तों ये वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।